सो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त जय और आप देख रहे हो जय का ज्ञान यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, यदि आप एक यूट्यूबर हैं और आप यूट्यूब से पैसा कमाते हो तो आप adsense को ज़रूर से यूज़ करते ही होंगे, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब का जो पेमेंट है वो adsense के जरिए ही आपको मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप सबको बता दूँ कि adsense के अंदर एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम अभी चल रही है। उस प्रॉब्लम का पूरा मैं आप सभी को डिटेल में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से एक लाइक कर देना, हो सके तो शेयर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल को नए नए देख रहे हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आप सबको बता दूं कि कोई भी नए नए अपडेट आते हैं या तो फिर यूट्यूब को लेकर कोई भी इश्यू आता है, adsense को लेकर कोई भी इश्यू आता है, तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आप सभी को जानकारी दे देता हूँ। तो हो सके तो मेरा यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप सबको बता दूँ, यहाँ पर मैंने adsense ओपन करके रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे यहाँ पर टोटल जो अगले महीना का जो पेमेंट है वो एक सौ बीस डॉलर मुझे आया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप नीचे देखते होंगे लास्ट पेमेंट के अंदर तो 0.67 यहाँ पे है। तो दोस्तों ये क्या है, क्या हमारा YouTube payment cut हो गया है? तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप सबको बता दूं, जितने भी बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं उनका भी यहाँ पे adsense के अंदर पेमेंट कट हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आप सबको बता दूँ ये क्या है। तो जैसे आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको व्यू पेमेंट का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपली आपको व्यू पेमेंट पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो व्यू पेमेंट पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे उसका पूरा डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, your last payment was issued on July twenty one for zero point six seven, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है, तो, तो दोस्तों आप सभी को याद होगा कि कुछ टाइम पहले हमने यूएस टैक्स फॉर्म फिल किया था, याद है ना। तो दोस्तों यूएस फॉर्म टैक्स हमने जो फिल किया था उसके अंदर जो टैक्स लगने वाला था वो टैक्स यहाँ पर लगा है हमें, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप सब लोग सोच रहे होंगे कि यार यूएस पेमेंट के लिए हमने टैक्स फॉर्म तो फिल कर दिया, तो फिर ये टैक्स कैसा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप सबको बता दूं कि आप जो भी इनकम यूएस से करते हो उस पेमेंट के अंदर आपको अगर आपने टैक्स फिल किया होगा तो फिर भी आपको पंद्रह परसेंट का टैक्स लगेगा। अगर आपने फॉर्म फिल नहीं किया होगा तो आपको चौबीस परसेंट का टैक्स लगेगा। तो दोस्तों आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना है। यहाँ पर आप सभी को मैं बता दूं कि आपका adsense के अंदर जितने डॉलर बने होंगे वो डॉलर आपको पेमेंट मिल ही जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप नीचे देख लेना, नीचे जितने डॉलर आपके कट हुए होंगे वो डॉलर आपके कट हो जाएंगे, ठीक है, वो आपका टैक्स लगेगा। तो सिंपल दोस्तों अब आप सभी के समझ में आ चुका होगा और आप सबको इस वीडियो के माध्यम से ये जो adsense का जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम पूरी तरह से आपको समझ में आ चुका होगा। तो वीडियो को जरूर से एक लाइक कर देना, हो सके तो शेयर कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना।